यानी सालार साउथ को पूरी तरह से कैप्चर कर लेगी, लेकिन नॉर्थ में डंकी से पीछे रहने की ही संभावना दिख रही है।
दोस्तों 2023 का सबसे बड़ा मुकाबला डंकी और सलार के बीच होने वाला है और डंकी और सलार में कौन जीतेगा ये 22 दिसंबर को पता चलेगा। दोस्तों आज देखते हैं RJ Raunac के वीडियो को और जानते हैं RJ Raunac ने डंकी और सलार के बीच होने वाले मुकाबले के बारे में क्या कहा है।
अच्छा, Screenwalaa पे और एक बार स्वागत है, वेलकम। क्या हाल है? देखिए, साल 2023 का नाम आप चाहे तो एस आर के ईयर रख सकते हैं। साल की शुरुआत शाहरुख खान ने पठान से करी, साल का अंत भी अब डंकी के साथ करने वाले हैं, जो कि मात्र एक दिन की दूरी पर है। फिल्म की एडवांस बुकिंग जैसे ही खुली, हमने तो फर्स्ट डे फर्स्ट शो का टिकट करा लिया है। थिएटर से निकलकर सारी अपडेट आपके नजदीकी स्क्रीन तक पहुंच जाएगी, इसलिए Screenwalaa को अभी से सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि अगर एडवांस बुकिंग का ट्रेंड आप फॉलो कर रहे होंगे तो आपको पता होगा कि डंकी के साथ शाहरुख खान ब्लॉकबस्टर की हैट्रिक लगाने वाले हैं। फिलहाल एडवांस बुकिंग में शाहरुख खान की डंकी ने प्रभास की सालार को पीछे छोड़ दिया है, लेकिन आपको याद दिला दें कि डंकी सालार से एक दिन पहले यानी 21 दिसंबर को रिलीज हो रही है, जबकि सालार की रिलीज डेट 22 दिसंबर है। अभी तक ये क्लियर नहीं हो पाया कि 22 दिसंबर को जब सालार आ जाएगी तो डंकी के पास कितनी स्क्रीनें रह जाएंगी। शायद इसीलिए शाहरुख खान ने पिछले दिनों इंडिया भर के एग्जीबिटर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए एक पार्टी रखी थी मुंबई के सोफिटल होटल में। इसमें देश भर से डिस्ट्रीब्यूटर्स आए थे और ऐसा माना जा रहा था कि ये पार्टी शाहरुख खान इसलिए रख रहे हैं ताकि डिस्ट्रीब्यूटर्स को इंप्रेस किया जा सके और सालार से ज्यादा स्क्रीन्स डंकी को मिल सके। डिस्ट्रीब्यूटर्स इंप्रेस तो हुए, लेकिन शाहरुख खान की मेहमान नवाजी से, क्योंकि इन सब लोगों को लग रहा था कि इस पार्टी में रेड चिलीज और शाहरुख खान डंकी की सालार से ज्यादा स्क्रीन की मांग करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, बल्कि पार्टी से बाहर निकलने वाले डिस्ट्रीब्यूटर्स ने बताया कि इसका उल्टा हुआ। शाहरुख खान ने वहां सबसे यह बोला कि डिस्ट्रीब्यूटर्स वही फिल्म लगाएं जिससे उनका फायदा हो। यह कहा गया कि दोनों फिल्में देख ली जाएं और जो फिल्म उनके हिसाब से बेहतर बिजनेस करेगी उस फिल्म को स्क्रीन दे दी जाए। पार्टी सुबह तक चली और उससे निकलने के बाद सारे डिस्ट्रीब्यूटर्स ने शाहरुख खान की तारीफों के वो बांध दिए जो हमारे पापा लोगों के जमाने में नहीं होता था और उनको नदी तैर करके स्कूल जाना होता था, यानी पुल। डिस्ट्रीब्यूटर्स ने कहा कि आज का कौन सा सुपरस्टार है जो इतना करेगा, हैं? शाहरुख खान को हमसे मिलने की कोई जरूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी उन्होंने वक्त निकाला और सबसे बड़ी बात, कोई प्रेशर नहीं बनाया कि स्क्रीन डंकी को दे दी जाए। अब देखिए, शाहरुख खान ने कोई प्रेशर तो नहीं दिया है, लेकिन फिर भी कई सारी चीजें ऐसी होती हैं जिसके लिए बोलना नहीं पड़ता। उस पार्टी के बाद डिस्ट्रीब्यूटर्स ने एक और मीटिंग करी थी और ये डिसाइड हुआ कि जिस फिल्म की एडवांस बुकिंग अच्छी होगी ज्यादा स्क्रीन उसी को दी जाएगी। और फिलहाल एडवांस किसका अच्छा चल रहा है ये आपको हमने शुरू में बता दिया, लेकिन बेहतर एडवांस बुकिंग होने के बावजूद लगता नहीं कि शाहरुख खान कोई गुंजाइश छोड़ना चाहते हैं, इसलिए वो फिल्म को प्रमोट करने के लिए डंकी का ट्रेलर बुर्ज खलीफा पर भी चलवाया है। शाहरुख भाई का तो दुबई का शायद पास ही बना होगा, इतना तो नोएडा का आदमी दिल्ली नहीं जाता और मुंबई का आदमी ठाणे नहीं जाता जितना शाहरुख खान दुबई होकर आ जाते हैं। लेकिन शाहरुख खान की मेहनत रंग ला रही है और ऐसा माना जा रहा है कि डंकी ब्लॉकबस्टर ओपनिंग लेने के लिए तैयार है। हालांकि ये ओपनिंग जवान और पठान जितनी नहीं होगी। डंकी के साथ ये एक दिक्कत ये भी है कि ये हिंदी के अलावा किसी और भाषा में नहीं आ रही, यानी कि साउथ में इस फिल्म को इतनी ऑडियंस नहीं मिलेगी। दूसरी तरफ सालार में प्रभास हैं जो कि तेलुगु के सबसे बड़े स्टार हैं, पृथ्वीराज मलयालम सिनेमा का बड़ा नाम है और डायरेक्टर प्रशांत नील ने अब तक की सबसे बड़ी कन्नड़ फिल्म बनाई है। यानी सालार साउथ को पूरी तरह से कैप्चर कर लेगी, लेकिन नॉर्थ में डंकी से पीछे रहने की ही संभावना दिख रही है। फिलहाल हम तो दोनों फिल्में देखने जा रहे हैं। कल आपको इसी चैनल पर डंकी का फिल्म रिव्यू मिलेगा और परसों सालार का।
रिव्यू देखने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और फेसबुक पे देख रहे हो तो पेज को जरूर लाइक करिएगा। आपके हिसाब से बाजी कौन मारेगा, comment सेक्शन में उस स्टार का नाम जरूर लिखिएगा, एस आर के या प्रभास अन्ना। बाकी कल मिलेंगे डंकी के रिव्यू के साथ सबसे पहले यहीं पर। Thank you for watching, see you tomorrow, जय हिंद।
दोस्तों डंकी और सलार दोनों ही रिकॉर्ड तोड़ कमाई करने वाली है, क्योंकि दोस्तों डंकी में बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान है और डंकी का डायरेक्शन थ्री इडियट्स, पीके और संजू जैसी ब्लॉकबस्टर मूवी बनाने वाले राजकुमार हिरानी ने किया है। दूसरी ओर दोस्तों सलार में पैन इंडिया सुपरस्टार प्रभास है और सलार का डायरेक्शन केजीएफ जैसी ब्लॉकबस्टर मूवी बनाने वाले प्रशांत नील ने किया है।